मैं माताओं बहनों के लिए एक विशेश बात कहना चाहता हूँ कई विदेशी कमपनियां हमारे देश की माताओं बहनों के लिए गर्व निरोधक उपाए बेचती हैं Contraceptives फिल्स के रूप में बेचे जाते हैं, गोलियों के रूप में बेचे जाते हैं और उनके कुछ अलग-अलग नाम है, नौर प्लेंट है, इपो प्रोवेरा है, फिर आई पिल है, फिर ई पिल है ऐसी करके माताओं के बहनों के लिए Contraceptives बेचे जाते हैं और मैंने जब इनके बारे में जानने की कोशिश की और इसके बारे में दुनिया भरते आंकड़े निकाले, तो मुझे इतना दुख हुआ, तकलीफ हुआ, कि जिन देशों की ये कंपनिया हैं, उन देशों की माताओं बहनों को वो कभी नहीं बेचते, भारत में लाकर वो जैसे हमारे देश में माताओं बहनों के लिए डिपो प्रवेरा नाम का एक वो बेचा जाता है, एक तकनीक है, जो इन्होंने बनाई है, कंट्रसेप्शन के लिए, गर्व निरोधन के लिए, वो अमेरिका की कंपनी है, कंपनी का नाम है अब जोन, ये कंपनी को अमेरिका क सरकार ने बंद किया हुआ है यहां धिजक्षन के रूप में भारत की माताओं को दिया जा रहा है और भारत के बड़े बड़े हॉस्पिटल के डॉक्टर ये इंजेक्शन्स माताओं बेहनों को लगा रहे हैं। परिणाम क्या हो रहा है। ये माताओं बेहनों को जादातर महावारी का जो चक्र है, मासिक चक्र है, वो पूरा बिगार देता है ये डिपोप्रवेरा और अंत में उनके गरभाश में कैंसर कर देता है और उन माताओं बेहनों की मौत हो जाती है। कई बार माताओं बेहनों को पताई नहीं चलता कि वो किसी डॉक्टर के पास गये थे। डॉक्टर ने उनको वो इंजेक्शन लगा दिया डिपोप्रवेरा का, बताया नहीं उनको और उनको cancer हुआ और वो मर गए बिना बताए हमारी माताओं बहनों के ऊपर परीक्षण इस दवाका किया गया और बिना बताए पूरे देश में इसको धडलने से बेचा जा रहा है पता नहीं कितने लाग कितनी करोड माताओं बहनों को ये लगवा दिया गया और उनकी ये हालत ह इसी तरह से हमारे देश में एक कॉंट्रा़सेप्शन के लिए नैट इन नाम की एक उनोंने टेक्नालोजी लाई है इस्टिरॉइड के रूप में यह माताओं को दिया जाता है कभी के इंजेक्शन के रूप में दे देते हैं कभी गोलियों के देते हैं और इससे अक्सर हमारी माताओं बहनों को गर्वपात हो जाते हैं। और उनके जो प्यूश ग्रंथी के हार्मोन का सिक्रिशन है वो पूरी तरह से डिस्बैलेंस हो जाता है, असंतुलित हो जाता है और माताओं मैंने बहुत परेशान होती हैं जिनको ये नेटिन दिया जाता है। इसी तरह से आर यू 496 नाम की एक उन्होंने टेक्नीक लाई है, फिर रूसल नाम की एक है, यूकलेफ नाम की एक है, फिर एक नौर प्लांट है, फिर एक प्रजनन रोधक तीका उन्होंने बनाया है। सभी हमारी माताओं बहनों के लिए तकलीफ का कारण बनती है। उनमें एक बहुत बड़ी तकलीफ ही आती है कि ये जितने भी कॉंट्रसेप्शन्स की चीज़ें माताओं बहनों को दी जाती है। यूट्रस की गरभाशे की माश पेशियां एकदम धीली पड़ जाती है। पूरा मासिक चक्र उनका गड़बड़ा जाता है। अक्सर माताओं बहने मासिक समय में बेहोश हो जाती है। इतना दर्द होता है उनके शरीर में लेकिन उनको ये मालूम नहीं होता कि उनको वो कॉंट्रसेप्टिव दिया गया उसके कारण ये हो रहा है। और हजारों करोर रुपई की लूट मार इस देश में विदेशी कंपणियों के द्वारा हो रही है। इन कॉंट्रसेप्टिव चीज़ों को बेच करूँ पिर और एक जानकरी देना चाहता हूं। रहे हैं आप कुछ भी करो कंडूम का इस्तेमाल करो। ये नहीं बताते हैं कि अपने ऊपर सहियम रखो। ये नहीं बताते हैं कि सहियम से जीवन बिताओ। ये नहीं बताते हैं कि अपने पती और पत्नी के साथ वफादारी दिवा। वो गयते कुछ भी करो कंडूम का इस साल विक रहे हैं और अंदा धंध विदेशी कंपनियां इस धंदे में उत पड़ी हैं करीव इस थे विदेशी कंपणिया हैं, अमेरिका की, कुछ जापान की, कुछ मलेशिया की, फ्रांस की, वो इस देश में इसी धंदे में उत्री हुई है, और उनका टार्गेट क्या है, उनका टार्गेट है कि सौ करोड कंडो में एक साल में नहीं, एक दिन में बिकने चाहिए, ये उनका लक्ष है और उसके लिए रात दिन वो हिंदुस्तानी नौजवानों को नव्यूवतियों को बहला कर फुसला कर गलत रास्ते पर ले जाकर ऐसी जगे खड़ा कर रहे हैं जहां ये अपसंस्कृती हमारे देश में फैले और हमारा सदाचार खतम हो हमारी नैतिकता कमजोर पड और हम इनके कंडोम के ग्रहाग बन जाएं उपभोकता बन जाएं बहुत बड़े पैमाने पर विदेशी कंपनियों का ये व्यापार चलता है